इंडिया को आज़ादी कौन से साल में मिली थी?
Oh my god, <laughs> that's, that's
1940
1949.
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? दोस्तों मज़ा आ रहा होगा क्योंकि अब तो कानून आ चुका है भाई कि भाई अगर आपने एंटी सोशल कंटेंट अगर डाला किसी भी डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तो भाई अब तो मतलब लट तो पड़ेंगे ही पड़ेंगे और समझ जाओ फिर क्या क्या होगा, कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी, ठीक है। मतलब modi rojgar do इस हैशटैग से इतना ज़्यादा असर पड़ चुका है, इतना ज़्यादा असर पड़ चुका है कि फाइनली ये कानून लाना पड़ा कि भाई अगर ऐसा कुछ किया तो अब खैर नहीं आप लोगों की, ठीक है। और बाकी देखते हैं कि और क्या होने वाला है। बहुत सारे लोग मतलब अब आ, बहुत सारे मतलब छोटे मीडिया चैनल्स वाले जो हैं YouTube पे, वो मतलब बाहर अब ग्राउंड लेवल पे जा जाके ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं, दिखा रहे हैं कि भैया लोगों का क्या कहना है बेरोजगारी को लेकर, ठीक है। बेरोजगारी तो खैर काफ़ी टाइम से चलती आ रही है, अब धीरे धीरे और बढ़ गई है, वो बात अलग है। और बाकी इस हैशटैग को तो ट्रेंड करवाया ही जा रहा है, देखते हैं कि अब क्या होता है। हालांकि अब गवर्नमेंट थोड़ा सा कुछ सोच रही है, ये अपडेट्स आ रही है कि डिसीजन लिए जा रहे हैं। मगर आपको ये बता दूं कि आ, ये तीन चार दिन हो गए, ठीक है, अभी तक कंगना रनावत मैडम कूदी नहीं थी, मगर फाइनली अब वो कूद चुकी है। कूदी क्यों है? क्योंकि एक वीडियो के साथ उन्होंने ट्वीट किया है। वीडियो में ये लिखा गया कि भाई आ, उन लोगों का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू है जो लोग मोदी से जॉब मांग रहे हैं, ठीक है, उन लोगों का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू दिखाते हैं आपको, देखिए।
इंडिया को आज़ादी कौन से साल में मिली थी?
Oh my god, that's, that's
1949.
तो देखा आप लोगों ने वीडियो में, ठीक है, वीडियो में इंटरव्यू लिया जा रहा है और पूछा जा रहा है कि भैया बताओ हमारा देश कब आज़ाद हुआ था। तो मतलब ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनको ये भी नहीं पता, ठीक है। इस वीडियो के साथ मैडम ने ट्वीट किया और लिखा है कि अनेकों ऐसी हस्तियां हैं जिन्होंने देश को बनाने के लिए अपना बलिदान दिया, आज भी देश को एकजुट रखने के लिए लोग संघर्ष कर रहे हैं। मैं अपना बहुत समय और ऊर्जा ऐसे लोगों को जानने में लगाती हूं और भारी विरोध का भी सामना करती हूं। जब मैं ऐसे बंदरों को देखती हूं तो हैरान रह जाती हूं कि क्या ये लोग जॉब डिजर्व करते हैं। ये कंगना मैडम ने ट्वीट किया और कंगना मैडम के ट्वीट के बाद अब लोगों के रिएक्शन क्या है वो आपको बताते हैं। एक बंदे ने लिखा है कि बेवकूफ कंगना को समझना चाहिए कि ये वो छात्र नहीं हैं जो एसएससी, यूपीएससी, सीजीएल, सीएचएसएल, पीसीएस की तैयारी करते हैं। ये वो छात्र नहीं हैं। जो छात्र ऐसे एग्जाम देते हैं वो ये लोग नहीं हैं, ठीक है। और जो लोग इन सब की तैयारी करते हैं उन लोगों को ऐसे सामान्य ज्ञान मतलब उनके उंगलियों पर रहते हैं, ठीक है, और वो किताबों को ही खाते हैं, पीते हैं और सोते हैं। ये रिप्लाई किया कंगना मैडम के ट्वीट के बाद। और एक महिला ने लिखा कि बहुत अच्छा कहा कंगना ने, नौकरी पाने का हर किसी का अपना तरीका होता है, और देख सकते हैं कि क्या फोटोज भी उन्होंने डाली है। ये रिप्लाई किया कंगना मैडम को। आपको बता देंगे मैडम वैसे भी ऐसे छोटे सवालों के आंसर तो मेरे ख्याल से आलिया भट्ट भी दे देंगी, हैं, या सोनाक्षी सिन्हा भी दे देंगी।
बताइएगा। और मैडम ने जो आपको बोला है ना कि हर किसी का अपना तरीका है जॉब पाने का, तो इसका रिप्लाई भी ज़रूर दीजिएगा, तब तो मज़ा आएगा लोगों को। इसका रिप्लाई भी लोग चाहते हैं कि बता दो भाई कौन कौन से तरीके हैं, आपका क्या तरीका रहा, वो मैडम जानना चाह रही हैं। अब फोटो के साथ कुछ समझ नहीं आया वैसे हमें। बाकी दोस्तों आप लोगों की क्या राय है हमें ज़रूर बताना comment बॉक्स में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो LIKE//SHARE और SUBSCRIBE ज़रूर कर लेना। और देखते हैं कि अभी आगे और क्या होने वाला है। और ये मतलब जो आंदोलन है, आ, ये जो हैशटैग ट्रेंड कराया जा रहा है, इससे क्या असर पड़ेगा, क्या मतलब जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोज़गार मिलता है कि नहीं, सरकार कुछ सोचती है कि नहीं, कुछ डिसीजन लेती है कि नहीं उनके लिए, ठीक है। मगर एक बात बता दूं कि भैया अब ये जो कानून आ चुका है कि भैया अगर आपने एंटी सोशल कंटेंट अगर डाला तो फिर खैर नहीं है आपकी। बेचारे वो लोग भी पिस जाएंगे इसमें जिन्होंने अपना रोजगार एक डिजिटल प्लेटफॉर्म को बनाया और वीडियोस अपलोड करके अपने मतलब चार पैसे कमाने की सोची है। अब कुछ लोग होते हैं भैया एंटी सोशल कंटेंट डालते हैं, उन लोगों की तो खैर नहीं है, तो वो और बेरोजगार होने वाले हैं।